नमस्कार, मैं डाक्टर जितेंद्र कुमार आपका जेके बायलोजी क्लास में स्वागत करता हूँ और आज के हम इस वीडियो में जो CSIR Net Life Science नवंबर 20 में जो एक्जामनेशन कंड़क्ट हुआ है उसके एक्जामनेशन के जो कोस्ण के पैटर्ण को हम लोग रिविव करेंगे और हम देखेंगे कि क्या यह सवाल पिछले CSIR एक्जामनेशन में कभी पूछे गए हैं और यह हमें आगे के एक्जामनेशन में मदद करेगा और समझने में पायदा होगा कि यह topic important है और अगले एक्जामनेशन को 2021 में qualify करने में हमारी मदद कर सकता है मैंने इसका एक part already publish किया है जिसका मैं description box में link डाल दूँगा आप चाहे तो उसको भी देख सकते हैं आईए अब हम लोग इसको देखते हैं पहला जो एक सवाल consistent है trypsin cut side तो अगर peptide है amino acid का बना हुआ है और trypsin अगर आप enzyme जो है trypsin से अगर क्या करते हैं act करते हैं इसको तो यह कहां कहां पर एक काटता है और कितने number of peptides मिल सकते हैं यह सवाल पूछा जाता है इसको बनाने के लिए दो बात basic आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि trypsin act कहां पर करता है हर जगह trypsin act नहीं करता है वो polypeptide chain में lysine और argonine residue पर act करता है और काइमो जो trypsin है वो कहां पर act करता है phenylaline, tyrosine, tryptophan पर क्या करता है act करता है अगर आप इस residue को याद करके रखते हैं तो आप आसानी से बता सकते हैं कि polypeptide जो chain है, वो कितने fragment में कटेगा अगर lysine argonine नहीं है तो tyrosine से आप काटेंगे तो digest नहीं होगा ठीक, उसी तरीके cynogen bromide है तो मिथोनीन को residue पर act करता है और polypeptide में अगर मिथोनी residue है तो इसको क्या करेंगे, digest करें इसको ध्यान रखना ये काफी महत्तपुर्ण है CSIR में 2-3 बार से सवाल पुछे गए है खास करके trypsin और chymotrypsin से तो ये काफी महत्तपुर्ण topic है दूसरा जो आप देख रहे है frame shift mutation ये भी जो frame shift mutation जो है topic काफी महत्तपुर्ण है और आपको इसकी जानकारी रहनी चाहिए CSIR में 5-6 times frame shift mutation से सवाल पुछे गए है पुछे गए हैं कि कैसे frame shift mutation होता है और कौन से mutoazin क्या होते हैं frame shift mutation में cause करते हैं अगर आपको दाम याद है तो आप comment box में लिख सकते हैं साथ साथ आपको ये भी पूछाए जाता है कि माल लिजिए कि अगर 3 niclotide है तो अगर 4 niclotide पर मतलब क्या mutation हो जाए या deletion हो जाए insertion हो जाए तो कैसे आप उसको restore कर सकते हैं तो basically frame shift mutation niclotide में addition और deletion से होता है और restore भी कैसे हो सकता addition और deletion से frame shift mutation क्या हो सकता है restore हो सकता है तो आप इसको basic को frame shift mutation को समझ लिजिएगा तो future में आपको अगर सवाल मिलेंगे तो आप इसको बना सकते हैं आईए हम लोग देखते हैं development consistent इस point से सवाल पूछे जाते हैं अगर drosophila development की बात करें या limb development की बात करें यो दोनों point काफी महत्तपूर है CSIR net life science के point होगी उसे और अक्सर इससे point से सवाल आते हैं तो सवाल काफी simple रहता है आपको ध्यान रखना है कि drosophila के development में कौन-कौन से जो messenger RNA है जिसको मारफोजीन्स के नाम से भी जानते है वो कहां पर कैसे act करते हैं जैसे backward जो है messenger RNA है जो कि interior part पर located होता और head के लिए responsible होते हैं अगर backward mutant है तो आपको क्या होगा कि head development नहोगा अगर आपने बीच में backward डाल दिया है तो बीच में head development हो जाएगा तो ये बाते काफी महत्तपूर्द है और interior, posterior part पर मौजूद नहीं होता है तो posterior part पर अगर आपने क्या दिया ये backward क्या messenger RNA डाल दिया तो वहाँ पर भी head develop होगा और दो head हो गया आप चीजों को development को जानना चाहिए drosophila development को काफी detail से पढ़ना चाहिए limb development ये भी काफी महत्तपूर्द है और जो limb का development होता है core limb और hind limb का development होता है different time points में होता है और ये limb development कैसे होता है continuous interaction between mesodermal और ictodermal component तो ये जो limb bird है वहाँ पर क्या होता है interaction होता है mesodermal और ictodermal component और different signaling component है जिनको याद रखना है कि ये component का activation या deactivation limb development के लिए क्या होता है responsible होता है तो आप नहीं जानते हैं तो देखिए और अगर आपको जानता है तो आप लिख सकते हैं कि limb development के लिए एक जो component activation होना चाहिए या deactivation होना चाहिए इस path में के through limb development होता है अब देखते हैं SIRNA और messenger RNA कोई ऐसा साल नहीं है जो इसमें CSIR से सवाल पूछे नहीं जाते हैं और किसी भी competitive examination में पूछे जाते हैं SIRNA, microRNA से सवाल पूछे जाते हैं तो यहाँ पर क्या सवाल पूछे जाते हैं SIRNA, एक तो messenger RNA कहां से synthesis करता है कौन से enzyme इसको synthesize करते है SIRNA, साथ में यह भी पूछा जाता है कि आपका SI RNA और messenger RNA का function क्या है और कैसे एक दूसरे से क्या है different साथ साथ यह भी पूछा जाता है कि extra cellular hematrix protein काफी महत्तपुर्ण है आपके cell के membrane के protein में extra cellular hematrix protein है यह कौन-कौन से protein होते हैं और आपस में interaction करते हैं cell-cell interaction में भी role play करते हैं तो यह नाम आपको धिहान रखना है और इसे सवाल अक्सर पूछे जाते हैं तो अगर आप चाहें तो microRNA और SI-RNA के लिए इस वीडियो को देख सकते हैं काफी अच्छे तरीके से description किया गया है और वहां से सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं different book में काफी तरह का confusion है मतलब RNA, SI-RNA, SHRNA के बारे में तो आप इसको देख सकते हैं इससे क्या होगा आपके understanding अच्छी होगी अब देखी ये भी जो सवाल है इस बार पूछा गया था protein sorting signal sequence तो ये आपको signal sequence तरीके का है जो आपको ध्यान रखना है signal sequence के बारे में यहां से सवाल पूछे जाते हैं कि signal sequence protein sorting कैसे होता है और इस बार थोड़ा different था कि amino acid के बारे में नहीं पूछा गया था कि कौन मतलब पूछा गया था simple कि manose 6-phosphate receptor के बारे में लिगे थोड़ा घुमा के पूछा गया था कि उसमें कोन से organelles है जहां पर कि signal sequence के पौर में modification नहीं होता है protein का तो यहां पर वास्तों में CSIR में पहले भी पूछा गया है मैंनो 6-phosphate के बारे में different तरीके से और फिर वही सवाल फिर पूछा गया anyway आगे देखते है RNA splicing काफी महत्तपून topic है RNA splicing different जो messenger RNA बनते हैं splicing के दुरान बनते हैं और splicing में आपका क्या होता intron का removal हो जाता है और फिर messenger RNA आपस में जूट जाते हैं तो आपको दो तरह के हां से सवाल consistent पूछे जाते हैं पहला जो splicing splicing जिसमें different तरह के SRNA involved होते हैं और यह काफी महत्तपूर्द है competition में पूछा जाता है कि SRNA काम कार करते हैं SRNA क्या करते हैं RNA splicing का काम करते हैं enzymatic splicing के बारे में पूछा जाता है कि कौन-कौन से enzyme complex involved होते है SRNA के U1, U2 तो यह आपको ध्यान रखना आप देख सकते हैं RNA splicing को टॉपिक को अच्छी से तयारी करके रख सकते हैं अब देखिए यह काफी महत्तपूर्द है plant hormone और function और signaling pathway निशित पूछा जाता है आप अच्छी तरीके से इसको तयारी कर लीजिए plant hormone के function को signaling pathway को और अगर आप oxygen का ही रखते हैं तो आपको मालूम होना चाहिए कि oxygen का biosynthesis कैसे होता है साथ-साथ oxygen का transport कैसे होता है कौन-कौन से जो receptor होते हैं और मतलब करने के कौन से फॉर में मतलब क्या होता है transport होता है कहाँ पर SD होता है कहाँ पर basic component का होता यह सारी basic बाते हैं जिसका मैंने अलग से different oxygen biosynthesis oxygen transport इस तरीके से मैंने इस video बनाया है आप JK biology class पर उस video को देख सकते हैं और साथ-साथ मैंने वहाँ पर explain भी किया है कि CSIR question explain करके बताया है और कड़ी about more than 300 videos available है तो आप उसको देख सकते हैं और वहाँ से आपको क्या होगा काफी फायदा होगा अब अगला सवाल है specification में जो पूछा गया है autonomous और conditional specification तो इससे भी सवाल इस पर पूछे गए थे इस पार सवाल था conditional specification से तो ये topic काफी महत्तपुन है और development biology का सवाल है specification कैसे किसी fate मतलब future अगर कोई ये sale है undifferentiated sale है तो कैसे ये है finally क्या होता differentiate होके या तो muscle बन जाए या neuron बन जाए तो ये sale का जो fate है कैसे हम लोग determine करते हैं कि क्या बनेगा तो इसके दो है या तो autonomous होता है या conditional होता है autonomous मतलब कि अपने आप मतलब उस पर कोई आपको क्या है बाहरी factor का कोई effect या role नहीं है conditional मतलब बाहरी surrounding factors के भी क्या उसके role important role है और इसके basic बात को आप देख और समझ सकते हैं जेके biology class पर autonomous और conditional mutation नहीं autonomous और conditional condition के बारे में specification के बारे में काफी simple भार्षा में discuss किया गया आप चाहें तो उसको देख सकते हैं Hamilton rule Hamilton rule भी काफी महत पूर्ण है या ecology का सवाल है और ecology evolution से Hamilton rule आता है और इसमें altruism से सम्मंदित है कि किस परिस्तिती में कोई और किसी को save करेगा तो इस पर यही पूछा गया था यह formula ही पूछा गया था और कहीं ऐसा नहीं कि यह पहली बार पूछा जा रहा है यह सवाल consistent यह सवाल पूछा जा रहा है तो यह ध्यान रखना है Hamilton rule ठीक है कि Hamilton rule है क्या genetic relatedness क्या है आर का value क्या होता है different चीजों के लिए इसको ध्यान रखना है अगला जो चीज देख रहे हैं क्या और इसका video जेके biology classes पर उपलब्द है तो speciesation allopatric speciesation parapatric, peripatric, sympatric different type के speciesation होते हैं और geographical biopatric क्या बोलते हैं allopatric speciesation बोलते हैं नए species की creation के बारे में बोला जा रहा है कि नए species का creation और इस पर पूछा गया था allopatric के बारे में या कोई नया सवाल नहीं है पहले भी इस तरह के सवाल पूछे गए हैं अगर आप पहले से इसको त्यारी रखते तो आप असानी से इसको बना सकते थे और JK biology class पर speciesation से वीडियो मौजूद है और डारेक्ट यही बात कहा गया है कि different तरह के speciesation के बारे में बताएगा allopatric, parapatric, peripatric अगर हम सरल भासा में कहें कि more than कहने का क्या मतलब 30-40% JK biology class के important concept से पूछे गए हैं तो यह जादा नहीं होगा सारे चीजों महत्पुन factor की बात की receptor based सवाल आप से पूछे जाते हैं receptor based मतलब कि sales होते हैं और sales पर क्या होते हैं receptor होते हैं तो यह basic सवाल हर साल कहीने कही पुछा जाता है कि receptor है receptor को mutant कर देंगे तो क्या होगा अगर एक तरह के receptor है और दूसरे cell पर receptor पर लगा दें यह cell है तो receptor क्या है अगर इसको exchange कर दे receptor को तो क्या होगा response भी अलग-अलग हो जाए क्योंकि receptor ही ligand से bind मालिक A receptor है यह B receptor है तो वास्तों में A receptor यहां डाल दें और B receptor A डाल दें तो यह B के against में response करेगा और A के against में response करेगा different kinds of receptor के properties के बारे में पुछा जाता है signaling path में में receptor है क्या basic उसका role है और यह कोई नया सवाल नहीं है इस पर pain receptor के बारे में पुछा गया था और उससे भी महत्त पूर इलाईसा टेस्ट सायद ही कोई ऐसा साल है जो CSIR CSIR में नहीं सवाल पुछा गया है और इस बार पुछा गया था कि आपका secondary antibody है वो कैसे bound होता है कि तो यह क्या होता है covalent bond से bound होता है permanent bounding होता लेकिन यहीं पुछा जाता यह आपका क्या है antibody और primary antigen जो भी है यहाँ पर antigenes interaction होड़ा है तो non covalent interaction होता तो आपको क्या जानना चाहिए यहाँ पर ध्यान से आपको जानना चाहिए कि कैसे ELISA testy संपन्न होती है आपको ध्यान रखना चाहिए इससे बहुत महत्तपूर्ण सवाल पूछे जाते हैं आईए हम लोग और सवाल को देखते हैं R selection, K selection यह भी काफी महत्तपूर्ण है R selection और K selection और यह कोई नया सवाल नहीं है इससे अकसर सवाल R selection और K selection से पूछे जाते हैं R selection और K selection और type of survival ship का कैसे related है इससे सवाल पूछे जाते हैं आपको इसकी जनकारी होनी चाहिए अगर आप इससा करते हैं तो इससे को सवाल को असानी से बना सकते थे इसके लिए मैंने अलग से R selection और K selection का वीडियो JK Balogy पर उपलब्ध है आप उसको देख सकते है R selection और K selection बिल्कु आपकी ही भासा में सरल भासा में अब देखते हैं Photo Respiration या भी कोई जो टॉपिक है कोई नया टॉपिक नहीं है और इसे हकसर CSR में सवाल पूछे जाते हैं करिब करिब हम कहें कि दो एक्जामनेशन में एक बार निशित पूछे जाते हैं तो ज़्यादा नहीं होगा हर बार Photo Respiration से सवाल पूछे जाते हैं और इसके संबंध या तो कभी कभी C3 plant में होता या C4 plant में होता इस तरीके से सवाल पूछे जाते हैं और Photo Respiration का जो pathway है उसके बारे में पूछा जाता है कि कौन-कौन से Organal Bird है कैसे कैसे Component है Glycerol है, Serene है इस पर पूछा गया था कि Serene कहाँ बनता है तो आपका Mito-Kundi या अंसर था यह कोई नया point नहीं था अब देखते हैं मैं एक चीज और बात बता देना चाहता हूं कि CSIR Net Life Science के कलब के तरब से तीन भॉलूम में different का question का जो different साल में पूछे गए है उसको अलग-अलग separate किया गया है आप चाहें तो इसको hard copy के लिए इस number पर contact कर सकते हैं या updated book है जो last examination तक all it is में published है साथी साथ आप section एक की की तैयारी करना चाहते हैं तो यह यहां पर previous year का sold paper साथ प्रेक्टिस सेट यहां kindle edition में Amazon पर उपलब्ध हैं आप चाहें तो paper 1 के लिए आप इसको purchase कर सकते हैं अब देखे sales cycle and regulation based या sales cycle से हर साल सवाल रहता है या अलग बात है कुछ और सवाल रहता है लेकि sales cycle से सवाल हर साल रहता है तो यह आपको sales cycle बढ़ियां से जानना चाहिए कि sales cycle में कौनको उनसे factor होते हैं कौनसे उनको से fast correlation होते हैं deep fast correlation होते हैं और कैसे एक दूसरे को statement transition में मदद करते हैं CDK के बारे में idea होना चाहिए B-cycling के बारे में M-cycling के बारे में E-cycling के बारे में कैसे cycling fast correlate deep fast correlate होते हैं सब इसी वाइप को basic idea होनी चाहिए हम लोग इसको class में अक्सर बताते हैं कि sales cycle काफी महत्त पूर्ण चीज़ है इसको आप याद रखिए पोलिप्लाइडी एनुप्लाइडी बेस सवाल यह भी topic काफी महत्त पूर्ण है पोलिप्लाइडी एनुप्लाइडी तो यहाँ पर इस बार सवाल पूछा गया था कि कुछ को मोजोमस नंबर दी हो थो और स्तरक मोनोसोमिक यार नलोसोमिक निकालना था सायर तो यह आपको धानना चाहिए कि मोलोसोमि, ट्राइसोमि, टेटरासोमि कहते किसको है तो यह condition को भी याद रखना है और इसे आप सवाल अगर आपको याद रखते हैं तो आसानी से बना सकते हैं Somatic Hybridization Based तो जो एक सवाल हर साल रहता है कोई ऐसा साल नहीं है कि यह सवाल नहीं रहता है वास्तोमि कहा रहता है मैपिंग से शवाल रहता है क्या रहता है, मैपिंग से और मैपिंग से या तो Deletion Mapping रहता है Deletion Mapping रहता है या Somatic Hybridization रहता है Deletion Mapping और दोनों के वीडियो में अगर हम देखे तो हम कर सकते हैं कि यह जो सवाल का जो basic pattern चेंज नहीं हुआ है आज मी वही सवाल पूछे जाते हैं मैपिंग से एक सवाल रहता है तो मैपिंग से या तो deletion से रहे या somatic vibration रहे या कोई और तरीका से जीन को मैपिंग के बारे में पूछा जाता है तो यह हर सवाल यह हर साले सवाल आता है तो आप भी इस चीज़ को बिल्कुल अच्छी तरीके से सीख लिजी और मैं last में ही करना चाहता हूं कि अगर आप इस वीडियो को पसंद करते हैं तो like कीजिए, share कीजिए, subscribe कीजिए ताकि आपकी कोई भी नया वीडियो की सूचना या कोई भी update जेके biology classes पर आपको तुरंद प्राप्त हो और इसका आपको फायदा मिल सके हो Thank you for watching the video अगर आप हमारे CSR NetLife Science Club को join करना चाहते हैं तो आप basic जनकारी के लिए 6202692436 पर क्या कर सकते हैं consult कर सकते हैं यहाँ पर online, offline दोनों सुविधा मौझूद है और जैसी आपनी सुविधा हो वैसा कर सकते हैं Thanks for once more for watching